दोस्तों बेबाकी से जीने के लिए हर इंसान आजादी चाहता है और हमारे देश में हर नाकरी को धर्म, जाती, भाशा, रंग की बिना परवा की स्वतंतरता से जीने का अधिकार है जिसे सही माइनों में मानवा अधिकार की परिभाशा भी कहा जा सकता है लेकिन इसके बावजूद आज 21 सदी में भी मानव अदिकारों का हलन होता जा रहा है और इसको डियंतरन करने के लिए हर साल 10 दिसंबर को World Human Rights Day मनाया जाता है आज इनी मानव अदिकारों पर चचा करने के लिए हमारे साथ स्टूडियो में मौझूद हैं डॉक्टर अंजू सिंदु जी असेस्टेंट प्रॉफिसर इन सीयर कॉलेज लोफ हिसार और सीनियर एडवोकेट सुरेंदर धुल जी जिनका लगबग 30 साल का वकालत का अनुभव रहा है और ये क्रिमिनल केसिस के अलावा हर तरह की सिविल केसिस को भी हैंडल करते हैं आप तुनों का हमारे इस कारेक्रम में बहुत-बहुत स्वागत है सर सबसे पहले हम आपसे यह जाना चाहेंगे कि जो हुमन राइट्स का कॉंसेप्ट है उसका ओरिजिन कहा से हुआ क्या उसकी हिस्ट्री है और किस तरीके से हम हुमन राइट्स को परिभाशित कर सकते हैं ऐसा है Human Rights Related में ऐसा कि हम हमेशा से ही जब से मानव जाती की जागरती हुई है तब से मानव उत्थान के लिए Human Rights Related हमारी विचारधारा स्टार्ट हुई लेकिन इसी बात को मध्य नजर रखते हुए यानि मानव जाती को समानता देने के लिए जाती के आधार पर और धर्म के आधार पर जैसा हमारा समाज बढ़ता चला जाता है उन चीजों को खतम करने के लिए एक मानव को सवतंतर बनाने के लिए अपनी आजादी से रिलेटिड आजाद जीवन जीने के लिए बिना किसी दबाओ के बिना किसी परभाओ के सवतंतर रहने के लिए जीने की एक कला है और उसी से संबंदित हमारे 1948 में UNO ने 10 दिसंबर का एक पर्टिकुलर डे इसी चीज़ से रिलेटिड सेलिबरेट करने के लिए रखा गया और पहली बार 10 दिसंबर 1948 को यह मनाया गया और उसके बाद हर साल यह मनाया जाता है अब की बार भी इसी परफेस के लिए इसको हम उसी तरीके से जैसे यह हमारी पर्था मनाने की चलिया रही है इसके उपर हम हर साल एक थीम देते हैं अब की बार का जो थीम है वो यही थीम है कि हमने मानव अधिकारों को आगे बढ़ाना है इसकी जागरती को आगे बढ़ाना है और इसमें जो कमिया है उनको दूर करना है यानि कि इसमें हमने ए समानता को कम करना है और समानता को हमने हवा देना है उपर उठाना है मैम जो हमारा भारतीय समीधान है इंडियन कॉंस्टिटूशन में हर भारतीय नागरी के जो मानवा दिकार है उनकी रक्षा को कैसे सुनिश्चित करता है इस बारे में आप थोड़ा सा विस्तार से बताए जैसा कि सर ने बताया कि 10 दिसंबर 1948 को मानवा दिकारों की युनिवर्सल डिकलेरेशन होई थी तो ये वो वक्त था जब भारतीय समीधान बनाया जा रहा था भारतीय समीधान 1946 में बनना शरू हुआ था और 1949 में बनकर तयार हुआ था तो ये वो टाइम था जब पूरी दुनिया में मानवा धिकारों की मांग उठ रही थे तो भारतिय स्विधान के निर्माता ने ज्यादातर मानवा धिकारों को मोलिक अधिकारों में इंक्लूड कर दिया अगर भारतिय स्विधान के आर्टिकल 14 की बात करें तो उसमें समानता का अधिकार आर्टिकल 15 में वन्स जाती लिंग या जनम स्थान के आधार पर किसी के साथ कोई भेदभाव ना होना आर्टिकल 17 में छुआ चूत को रोकना आर्टिकल 19 अभिवेक्ति की सवतनतर्ता का अधिकार देता है और आर्टिकल 23 शोशन के विरूत अधिकार की रोकता है और आर्टिकल 25 में धरम की समानता की बात कही गई है तो भारतिय सवीधान के अनुसार ही हमारा देश चलता है और भारतिय सवीधान सुप्रीम लो है तो जब देश के सुप्रीम लो में मानवा धिकारों की और fundamental rights की बात कही गई है तो मुझे लगता है कि यह बहुत बड़ी उपलब्धी है और अपने आप में यह बहुत बड़ी बात है जी बिल्कुल सर, भारतसरकार की मैम ने भी बात की है तो भारतसरकार ने हमारे देश में हर लेवल पर, जैसे कि national है स्टेट लेवल है उसके पार डिस्टिक लेवल पर आयोग इस्टेबलिश किये हैं तो ऐसे में आप यह बताएं कि यह जो ऑर्गेनाइजेशनल स्ट्रक्चर जो बनाया है सरकार ने इसकी कारिया प्रणाली क्या है इनका जो वर्किंग मेकैनिजम है वो किस तरह से काम करता है कि एक विक्टिम जो अपनी कंप्लेंस को रिट्रेस करा सके इस बारे में थोड़ा बताएं देखेगा यूएनों के दवारा बार बार इसके हमारी आवाजें और उसको एक्स्प्लेन करने से रिलेटिड आगे हमारी अवेरनेस रही है लेकिन हमारे इंडिया में पहली बार उननी सो तरहनुए में दे प्रोटेक्शन हुमेन राइट से रिलेटिड हमारा एक कानून बना और कानून बनने के बाद उसी कानून के अकोर्डिंग ही हमने हमारे इंडिया के अंदर कमीशन स्टेबलिस किये जो सबसे पहले जो सबसे बड़ा कमीशन है वो है नैशनल हु पूरिट कमीशन हमने बनाई और इसी हमने राइट से रिलेटिड ही हमने आगे इसी को और एक्सप्लेइन करते हुए इसका आगे पार्ट बनाते हुए हमने विमन राइट कमीशन बनाया, स्टूल कास्थ, स्टूल ट्राईब्स और अपंक से रिलेटिड भी हमने 7 question child welfare से र इसी परकार हमारे स्टेट कमीशन की भी स्थापना हुई स्टेट कमीशन भी हर स्टेट के अंदर अपना अपना एक स्टेट कमीशन है जिसमें एक चेर्मेन होता है चार मेंबर होते हैं जो भी चेर्मेन होता है वो रिटायर जज होता है और आगे district level के उपर भी हमारा provision है यह दिस state commission में number of cases complaint की संख्या बढ़ जाती है तो state government with the consultation of the high court chief justice हमारे district and sausages को भी as a chairman commission का न्यूक्त कर सकते हैं speedy trial के लिए जी बिलकुल मैम मेरा अगला सवाल आप से है कि awareness वाकई में बहुत जरूरी है और इसका सबसे अच्छा उधारण हमें अभी देखने को मिला कि जो environment को लेकर जो सजकता आई है जो जागरुकता आई है लोगों में और कहीं नगी सरकार ने में बड़ा अच्छा कदम उठाया है कि environmental science को school level पर एक compulsory subject खोशित कर दिया है जो वाके में बहुत सराहनी है लेकिन अगर हम human rights की बात करें तो human rights को लेकर लोगों में जागरुकता बिल्कुल ना के बराबर है तो इस बारे में आप क्या कहना चाहेंगी क्या हमें human rights का एक subject curriculum का हिस्सा बना देना चाहिए या school और college में उसको लागू करवा देना चाहिए जी बिलकुर बहुत अच्छा स्वाल पूछा आपने मैं खुद अक्सर इस बारे में कई बार सोचती हूँ आप ये देखिए कि हमारे school में राजनीती सास्तर पढ़ाया जाता है अरत सास्तर पढ़ाया जाता है ग्रह विज्ञान पढ़ाया जाता है और यहां तक कि ड्रोइंग पढ़ाया जाती है तो आप ये मानिए कि क्या पता ड्रोइंग और ग्रह विज्ञान के या अरत सास्तर के जो रूल्स बताया जाते हैं वो पूरी लाइफ में हमारी कभी काम भी ना है हमें पढ़ाया जाता है कि बाबर कौन था अकबर कहां से आया, हुमायू का बेटा कौन था तो ये चीज़े शयद कभी हमारी लाइफ में काम भी ना है और जो हमें चीज़ों की basic low मुझे लगता है कि वो पढ़ाया जाना चाहिए और ये तभी संबो हो सकता है जब स्कूली पठेकरम में इसे शामिल किया जाए बिल्कुल, तो जब तक लोगों को ये पता ही नहीं होगा कि मानवा अधिकार क्या है, कैसे उनका वो इलेशन होता है और उनका उलंगन होने पर आप कहां जा सकते हैं, क्या कर सकते हैं तो ये awareness लोगों में तभी आएगे, तभी उनको पता लगेगा जब स्कूली पठेकरम में इसे शामिल किया जाएगा तो बिल्कुल मैं यह कहना चाहूंगी कि स्कूली पाठे करब में इसे शामिल किया जाना चाहिए देखेगा सबसे पहले तो अवेरनेस की कमी की वजए से लोगों को पता नहीं होता वो सिरफ इतना सोशते हैं कि भी हमारे को रिलीफ जो है कोट से मिलेगा लेकिन नो डाउट कोट रिलीफ देती है और कोट रिलीफ उनीमें ही देती है कि जिनमें एक स्पैसिफिक एक्ट का और जहां तक बात है कि उनका यदि हमें लगता है कि इसे Human Rights Commission में आना चाहिए तो हम उनको गाइड करते हैं कि Human Rights Commission में अपनी कम्प्लेंट दज करवाई और Human Rights Commission के अंदर कम्प्लेंट हिंदी में इंगलिस में या किसी दूसरी भाषा के अंदर भी कम्प्लेंट दी जा सकती है इन परसन भी दी जा सकते हैं उसके लिए कोई फीस नहीं है उसके लिए किसी वकील का अंगेज करना वकील को फीस दे के चलना ये कोई जुरूरी नहीं है कि उसमें कम्प्लेंट अपनी सीधी दरखास बेज सकता है हमारा हर्याना में जो कमीशन है वो हमारा चंडिगड में है सेक्टर 33 के अंदर निर्मान भावन के अंदर उसके इलावा इसके दो ओफिस और बनाए गए जहां कन्विनिट लगे दिली में भी यदि हर्याना से रिलेटिट कोई कम्प्लेंट देना चाहता है तो हर्याना भावन के अंदर दे सकता है और चंडिगड में सेक्टर 19 के अ आपने बताया मैं अगर बात करें एक तरफ human rights है और दूसरी तरफ human rights की अगर बात करें तो आपको क्या लगता है कि यह दोनों rights एक ही सिक्के के पहलू है या फिर दोनों इक दूसरे से बिलकुल अलग है इस बारे में आपके क्या विचार है जी मैं कहना चाहूंगी कि दे मानव अधिकारों के साथ पैदा होता है तो मानव अधिकारों में चाहिए वो पुरश है या महिला है दोनों ही मानव है अगर महिलाओं को मानव होने के नाते अधिकार मिले हुए है तो अलग से उन्हें महिला अधिकारों की क्या जरूरत है आप देखिए कि संसद की अगर संख्या है वो ना के बराबर है तो हम में जरूरत है कि जो मानवा अधिकार हैं वो पूरी तरह से हमें मिलें तो अगर मानव होने के नाते मानवा अधिकार हमें मिलें तो मुझे नहीं लगता कि अलग से महिला अधिकारों के आने जरूरत है बिल्कुल इसके साथ मैं आपके स बहुत सारे आयोग बनाए हैं जैसे रैश्ट्री है, अनुसुचित, जाती आयोग है, अल्पसंखिक आयोग है, पिछ्रा वरग आयोग है, और भी बहुत सारे आयोग हैं. तो यहाँ पर मैं यह जानना चाहूंगी कि इतने सारे आयोग होने के बावजूद आज के वक्त भी म इस बारे में आपके क्या विचार हैं? जिदी मानो अधिकारों का उलंगन वो कर रहे हैं, या किसी के परती, किसी के खिलाफ ऐसा किया जा रहा है, कि उनको दंडित किया जा सकता है, तो इसलिए इस अवेरनेस का यह हमें यह फायदा होगा, कि हमारे मानो अधिकारों का हननन होना बंद हो जाएगा. हमारी कोशिश है तभी तो आज का जो हमारा थीम है वो इसी बात के लिए है कि इन चीजों को खतम करना जितना भी हमारी इन एक्यूलिटी जो है एस समानता है उसको रिड्यूस करने का ही हमारा थीम इसलिए रखा गया है बिल्कुल बिल्कुल सही जवाब दिया सर आपने मैं में एक बहुत ही इंपोरिंट सवाल है कि हमारा जो देश है वो फुल अफ डाइवरसिटी है यहाँ पर हर तरह के लोग रहते हैं अमीर गरीब हम सब जानते हैं इस बारे में तो यहाँ पर यह मेरा सवाल है कि जो एकॉन इवन राइट्स की प्रोटेक्शन के लिए तीन बातों का होना बहुत ही ज़रूरी है एक राजनेतिक न्याए सामाजिक न्याए और आर्थिक न्याए जब एक इनसान आर्थिक रूप से ससक्त नहीं होता है तो ना सिरफ उसके मानवा दिकारों का हननन होगा बलकि उसका उत्पीडन भी होगा और जब एक इनसान आर्थिक सामाजिक और राजनेतिक रूप से पूरी तरह से ससक्त होता है तो उसके मानवा दिकारों का हननन करने का कोई सोच भी नहीं सकता और जिसके पास आर्थिक रूप से जो मजबूत है उसके पास रोटी का पड़ा मकान रो कानून व्यवस्ता को बिल्कुल शक्ती से लागू करना चाहिए सर मैं ये जाना चाहूंगी कि भारे सरकार ने जो नेशनल लेवल पर और स्टेट लेवल पर जो हीमन राइट्स कमिशन एस्टेबलिश की है उनका मैं ये उनकी पास हीरिंग पावर तो है लेकिन मैं ये जा भी उनके पास बहुत इनहरेट पावर से हैं और सिविल प्रनिश्मेंट लाइक एज कमपन्शेशन किसी को कमपन्शेट करना है पैसे के इसाब से दूसरी पार्टी के ओपर जुरुमाना लगाके विक्टिम को हमने कमपन्शेट करना है पैसों के आदार पर तो वो भी एक प्रनिश्मेंट है उसकी पावर्थ खुद के पास कमिशन के पास है रही बात कि यदि हम यह चाहें या कोई भी पिडित यह चाहें कि इसे जेल की सजाओ तो जेल की सजा के लिए उनके पास प्रावधान है कि यदि कोई क्रिमिनल ओफेंस इस नेचर का बनता है कि कि किसी इसने कम्प्लेनिन के खिलाब कोई क्रिमिनल ओफेंस किया हुआ है और उसका स्पैसिफिक कोई प्रोविजन नहीं है जैसे कि किसी व्यक्ती नेचर करवाने के लिए पुलिस में जाता है पुलिस एफई आर दर्ज नहीं करती है उस सिचुएशन में वो डारेक्शन देंग कि पुलिस एफई अर दर्ज करें फिर भी इन से भी यह दी कोई डिफरेंट नेचर का केस है तो वो कमिशन के पास पावर है कि वो कंसर्ण जो जुडिसिल मजी स्टेट है उनको केस को रेफर किया जा सकता है या स्टेट गोर्मेंट को डारेक्शन दी जा सकती है कि इनके खिलाफ एफई रजिस्टर की जाए पुलिस अधिकारी के को डिरेक्शन दी जा सकती है कि वो खुद इन्वेस्टिगेट करें कमिशन के पास यह भी पावर है कि वो फर्दर इन्वेस्टिगेटिंग ओफिसर के तोर पर एक कमिशन भी नियुक्त कर सकते है और उसमें जैस इन्वेस्टिगेट खुद भी करें जी यानि कि आपके अनुसार जो नैशनल और स्टेट लेवल पर जो हुमन राइट्स कमिशन हैं वो सिर्फ एडवाइजरी बॉडीज नहीं हैं उनके पास पनिश्मेंट की भी पावर है जी मैं यहां मैं आपसे यह सवाल या हमारे गौवर्मेंट की तरफ से स्पेशल राइट्स भी दिये गए हैं मानव अधिकार दिये गए हैं लोगों को लोगों की सुरुक्षा को सुनिश्ट करने के लिए लेकिन आए दिन हम देखने को मिलता है कि बानव अधिकारों का आज भी हननन होता जा रहा है तो हमें सबसे पहले यह देखना है कि हमारे भारतिय सवीधान में सम्मानता का अधिकार, शोशन के विरुद अधिकार, अभिवक्ति का अधिकार दिया गया है, शिक्षा का अधिकार, धरम का अधिकार, यह सब दिये गई हैं, तो हमें यह देखना है कि जो शिक्षा है, वो किस दी जारी है, या धरम के नाम पर दंगे होते हैं, हिंशा होती है, तो किस तरहें से लोगों में ये देखने को मिलता है कि अवेरनेस इसके परती उसमें नहीं है, तो स्टेट लेवल, कमिशन लेवल, सबसे पहले अवेर करें लोगों को पहले ये पता हो कि जब आपके मानवा अधिकारों का हनन होता है तो आप कोर्ट का रास्ता ले सकते हैं आप आयोग में जा सकते हैं तो ये रास्ता लोग तभी अपनाएंगे जब उनको पता होगा अवेरनेस होगी उनको इस बारे में नोलेज होगी कि जब हमारे मानवा अधिकारों का उलंगन होता है तो हम कहां जा सकते हैं और क्या कर सकते हैं जी बिल्कुल सही कहा मैं आपने मैं आप तोनों से एक बहुत ही बहतुपुन सवाल पुछना चाहूंगी कि हमारे भारत में आज पी ऐसे बहुत सारे एरियाज हैं जहां पर अशांती का माहुल बना रहता है जिस नौर्थ इस्ट है जम्मू क का वैलेशन भी ना हो तो इस बारे में आप कि क्या विचार हैं जी सो से पहले मैं माफी चाहूंगी और यहां मैं आपको दुरूस्त करना चाहूंगी कि मुझे लगता है कि कानून विवस्था और मानवा अधिकार दोनों एक ही हैं अलग अलग नहीं है क्योंकि कानून का क प्रोविजन यदि उसके लिए कोई स्पैसिफिक एक्ट बना हुआ है उसके लिए कोई भी विक्टिम अपना बाई वे ओफ केस सिविल या क्रिमिनल से वो अपना बैनिफिट अपना ग्रिवेंस कोर्ट में रख सकता है और जिसका स्पैसल कोई एक्ट में प्रोविजन नह जा सकता है लेकिन इसके लिए कुछे conditions हैं वो मैं आपको बताना चाहूंगा कि इसके लिए एक साल की limitation है कि जो भी offense यदि हुआ है उसका within one year वो डाल सकता है दूसरी बात लोग जो है न पहले से जदी कोई case pending है तो वो maintainable नहीं हो पाएगा तो कुछे conditions हैं कमिशन की भी कि लोग जो है एक जग एक की बजाए तस-दस जगह अपना relief लेने की कोशिश करते हैं कि वो यदि उनको relief particular जगह से नहीं मिलता है तो वो वहाँ पर जा सकते हैं अ करो 16 कि जगह जो सवतेंटेटेट का अधिकार है और वीक्तिक लाए अधिकार होता है हमारा निज़ी अधिकार होता है आप दोनों इसो कारेक्रम में उदरी जरूर심 का हिस्सफंस में और आपख दोनु इस कारेक्रम में दरूर्ट का इस्स्षा आधिकार he is उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद